नमस्कार दोस्तों, अक्सर हम पौध गन्ने पर अधिक ध्यान देते हैं और पेड़ी गन्ने पर नहीं ध्यान देते हैं, लेकिन हमारे गांव में एक किसान हैं, वो पौध गन्ने पर जितना ध्यान देते हैं उतना ही पेड़ी पर ध्यान देते हैं। लेकिन इस गन्ने में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत लापरवाही हुई है, जिसका आपको कारण भी बताएंगे और क्या लापरवाही हुई है वो भी आप दिखाएंगे, और अभी तक इन्होंने क्या-क्या प्रयोग किया है, कैसे प्रयोग किया है, तो ये भी हम इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम इसी पर बात करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, जिससे जो भी हम वीडियो डालें आपको सबसे पहले मिल सके। और यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना और शेयर भी कर देना, जिससे अन्य किसान भी इसका फ़ायदा ले सकें। तो चलिए दोस्तों, इसी पर बात करते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि मेरा नाम सतीश कुमार है और आप str kheti चैनल देख रहे हैं। आपको थोड़ा बता देते हैं कि पौध गन्ने के जितना यदि हम समय पर ध्यान रखें पेड़ी गन्ने में, तो कहीं ना कहीं पेड़ी गन्ने में भी हम उतना उत्पादन ले सकते हैं, लगभग समान उत्पादन ले सकते हैं। अब ध्यान क्या रखना है तो वो भी हम आपको बता देंगे। इनके खेत की बात करें तो ये इन्होंने मार्च महीने में गन्ने की कटाई कर ली थी और ट्रेंच गन्ने से और ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई की थी। और मार्च महीने में जब इन्होंने गन्ने की कटाई कर ली थी तो उसके बाद इन्होंने गोबर की सड़ी हुई खाद इसमें बिखेर दी थी और पहला पानी लगा दिया था। और पहले पानी लगाने के बाद जब गुड़ाई किया था तो इन्होंने सहफसली के रूप में मक्के की बुआई कर दी और बाद में पुनः फिर से गुड़ाई कर दिया है। और गुड़ाई करने के बाद दूसरा पानी जो लगा रहे हैं वो 35 से 40 दिन के अंतर पर लगा रहे हैं, यानी कटाई के 40 दिन के अंतर पर लगा रहे हैं। यदि पहले पानी के अंतर की बात की जाए तो 20 से 25 दिन का अंतर दूसरे पानी में इन्होंने रखा है। और बेहतरीन गन्ना चल रहा है, फुटाव भी अच्छा हो रहा है। अभी तक इन्होंने एनपीके का और अभी तक इन्होंने एनपीके की बुआई नहीं की, ना तो डीएपी की बुआई की है। इन्होंने जो बुआई की है वो सिंगल सुपर फास्फेट की एक बोरी और यूरिया की लगभग 30 किलोग्राम मात्रा और पोटास की लगभग 30 किलोग्राम मात्रा इन्होंने आधे एकड़ में प्रयोग किया है। और गन्ना बहुत बेहतर चल रहा है। दूसरा पानी लगाया है और दूसरा पानी लगाने के बाद जो गन्ने में रोग दिखाई पड़ रहे हैं वो शायद उसका दवा का प्रयोग करें, क्योंकि पहले पानी में कोई रोग नहीं दिखाई पड़ रहा था और अब रोग दिखाई पड़ रहा है। ग्रोथ यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 7 से 8 कल्ले प्रत्येक जगह पर निकल चुके हैं, तो ये पेड़ी एक बेहतर कही जा सकती है कि बेहतर पेड़ी की पैदावार हो सकती है। साथ में मक्का जो आप देख रहे हैं, मक्का की भी बुआई इन्होंने सहफसली के रूप में किया है और कहीं-कहीं के पर खीरे और ककड़ी के बीज भी इन्होंने बोए हैं।
अब इसमें जो कमी हमको देखने को मिल रही है वो कमी केवल इतनी देखने को मिल रही है कि पहले पानी के बाद यदि एक किसी कीटनाशक का प्रयोग कर देते तो शायद रोग लगने से बच जाता, लेकिन अभी जब रोग दिखाई पड़ रहा है तो पहला पानी लगाने के बाद ये कुछ दवाओं का प्रयोग करेंगे। कौन सी दवाएँ प्रयोग करेंगे ये आपको हम किसी अगले वीडियो में जब ये दवाएँ प्रयोग करेंगे ज़रूर बताएंगे। वैसे यदि कौन सी दवाओं का प्रयोग करके हम रोगों पर नियंत्रण पा सकते हैं, इसके लिए हमारे चैनल पर वीडियो पहले से पड़े हैं, आप देख सकते हैं। और थोड़ा आपको बता दें कि यदि आपको बेहतर पेड़ी लेनी है तो बीच-बीच में जो गैपिंग होती है वो भी आप उसमें गन्ने के पौधे लगा सकते हैं। यहाँ पर कोई गैपिंग नहीं है इनके खेत में और बहुत अच्छा फुटाव चल रहा है, तो उम्मीद है कि पौध गन्ने से पेड़ी गन्ने की उपज भी कम नहीं होने वाली है, क्योंकि पौध गन्ने में भी इन्होंने सहफसली खेती के रूप में फसल ली थी, उसके बावजूद 600 कुंतल के करीब इन्होंने पौध गन्ना प्रति एकड़ काटा था। पेड़ी गन्ना भी उससे बेहतर दिखाई पड़ रहा, अभी ग्रोथ भी अच्छी चल रही है और कल्ले भी यानी टेलरिंग भी अच्छी चल रही है, लेकिन थोड़ी कमी जो दिखाई पड़ रही है वो रोग की दिखाई पड़ रही है। रोग पर इन्होंने नियंत्रण समय पर कर लिया तो पेड़ी गन्ने से भी बेहतर उत्पादन। यदि किसान भाइयों सिंचाई के बारे में पेड़ी में बात करें तो सिंचाई पेड़ी में इतनी अधिक करने की आवश्यकता नहीं होती जितनी कि पौध गन्ने में लगती है। यानी इसमें पहली सिंचाई आप कटाई करने के 10 से 12 दिन के अंतर पर कर, कर दीजिए। यदि खरपतवार हैं तो गुड़ाई या जुताई करवा करके पहली सिंचाई कर दीजिए और उसके बाद आपको दूसरी सिंचाई 25 दिन के अंतर पर कर देनी है और तीसरी सिंचाई आपको 30 से 35 दिन के अंतर पर करनी है। इसी प्रकार 30 से 35 दिन के अंतर पर यदि आप निरंतर सिंचाई करते रहते हैं, कीटनाशकों का प्रयोग समय-समय पर करते हैं और फफूंद जनित रोगों से बचाव आदि कर लेते हैं तो आप भी अच्छी पेड़ी ले सकते हैं। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद किसान भाइयों, मिलते हैं नई जानकारी में।